Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए एसबीआई के SHARE ने आज आग लगा दी मार्केट में। ये मान के चलिए कि जबरदस्त उछाल और पीएसयू बैंक, जो पीएसयू वाला इंडेक्स है बैंक्स का, बहुत तेजी उसके अंदर लाया। एसबीआई जबरदस्त, मैं कहूंगा क्वार्टर फोर के नतीजे जरा देखते हैं कैसे रहे। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी, क्योंकि बहुत सारी चीजें आप मिस करते हो। इस चैनल पे आपको मिलती है technical analysis, fundamental analysis, साथ के साथ बेहतरीन क्वार्टर फोर के नतीजे। अब सीधे लेके जा रहा हूं आपको नतीजों के ऊपर। नतीजों से पहले जरा ध्यान दें, SBI Share आज 8 से 9% का उछाल, मतलब इतना जबरदस्त जंप मैं कहूंगा 189 के पास ये गया। टेक्निकल फंडामेंटल सारी चीजों को देखेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। 20% की डिलीवरी, ट्रेडिंग ज्यादा। अब आप कहोगे यार ऐसा कैसे हो गया ये? देखिए ऐसा ऐसे हो गया क्योंकि नतीजे आए हैं और आपको पता है कि भाई मार्च क्वार्टर के अंदर एसबीआई कार्ड्स, एसबीआई कार्ड्स का आईपीओ आया था, तो कमाया किसने उस आईपीओ में? एसबीआई ने। भाई अपना जो है प्रमोटर ने अपना स्टेक यहाँ पे बेचा, मतलब पब्लिक को बेचा। आईपीओ मींस पब्लिक को बेचा, पब्लिक को बेचा तो पैसा आया, उस पैसे में कितना पैसा मिला सारी चीजें देखेंगे। और अभी दो ढाई बजे के आसपास ये नतीजे आए, मार्केट आवर्स में ही आ गए थे, तो नतीजों के ऊपर पहले फोकस करते हैं, फिर बाकी डिटेल देखेंगे। नतीजे के ऊपर जरा ध्यान से देखिए। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा, क्योंकि पूरा इसको मैं आपको जूम करके एरिया को दिखाऊंगा, थोड़ा सा कोशिश करूंगा आपको मैक्सिमम एरिया आपका कवरेज हो जाए। सारी डिटेल्स यहीं पे है, स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड। देखिए अब ध्यान से देखिए, छोटा देखिएगा, मैं आपको जूम करके पर्टिकुलर नंबर्स को दिखाऊंगा। सारे फिगर्स जो है करोड़ में है। जब करोड़ में ये फिगर हैं तो सीधे स्टार्ट करेंगे। भाई एसबीआई का SHARE है, बैंक का SHARE है, तो इंटरेस्ट कितना हुआ, टोटल इनकम कितनी हुई। देखिए इंटरेस्ट अर्न्ड सबसे पहली बात है, इंटरेस्ट कितना कमाया, इंटरेस्ट कितना कमाया, हमको फिगर बात करनी है कंसोलिडेटेड के सारे नंबर्स है करोड़ में। अब बात करेंगे सबसे पहले इस क्वार्टर में कितना कमाया। देखिए 65,875 नंबर को देखिए, 65,875 करोड़, बहुत ही अच्छी बात है, जो कि लास्ट ईयर कितना था 65,784। अब मैं ये आपको ये पिक्चर इसीलिए दिखा रहा हूं ताकि आप एक एक चीज को कंपेयर कर पाए। देखिए इंटरेस्ट आपको लग रहा होगा यार पिछले साल के कंपैरिजन में ज्यादा तो कमाया नहीं यहाँ पे, और यहाँ पे अगर देखोगे पिछले क्वार्टर में ये 71,000 करोड़ के पार था और अभी कितना है, सिमिलर जितना लास्ट ईयर था, थोड़ा सा डिफरेंस है, मामूली सा डिफरेंस मैं इसको कहूंगा 100 करोड़ के आसपास। एसबीआई जैसे SHARE 100 करोड़ क्या ही होता है, बहुत कम difference. But overall financial year की जब आप बात करते हो तो आप जरा ध्यान से देखिए, 65,000 करोड़ यह है ओवरऑल फाइनेंशियल ईयर में 2,53,000 करोड़। अब आपको हो गया 2,53,000 करोड़ से बढ़ के इस बार 2,69,000 करोड़, ऑलमोस्ट राउंड ऑफ करके 70,000 करोड़ के आसपास, 2,70,000 करोड़, जबरदस्त।
अब ये डिटेल में मैं आपको जो रिजल्ट दिखाता हूँ ना, इसलिए दिखाता हूँ ताकि आप समझ पाएँ एंड टू एंड। अब आपको यार एंड टू एंड समझ के क्या करना है। कई लोग कहेंगे आपको इतना प्रॉफिट हो गया, उतना प्रॉफिट हो गया, इतना लॉस हो गया, तो समझें सारी चीजों का क्रक्स समझे कि कहाँ से क्या हुआ है, ताकि आप ये ना लगाओ कि यार चार गुना प्रॉफिट हो गया, पांच गुना प्रॉफिट हो गया। देखिए इंटरेस्ट अर्न्ड आपने देखा किस तरीके से मामूली सा इजाफा है अगर पिछले साल सेम क्वार्टर की बात करते हैं तो। अब यही चीज मैं आपको दिखाता हूं, ये तो हमने इंटरेस्ट अर्न्ड की बात करी, टोटल इनकम की बात करते हैं पहले। टोटल इनकम यहाँ पे बहुत सारी चीजें आएंगी। देखिए टोटल इनकम की अगर मैं बात करूं, ये तीसरा नंबर है। इस क्वार्टर में टोटल इनकम जो मुझे देखने को मिली है वो है 94,000 करोड़। देखिए 94,000 करोड़, जो कि लास्ट ईयर कितनी थी, 91,000 करोड़, यानी कि सीधे सीधे 3,000 करोड़ के आसपास राउंड ऑफ कर लीजिए आप, इतना इजाफा 3,000 करोड़ के आसपास। अगर पूरे फाइनेंशियल ईयर देख की देखते हैं तो 3,30,000 करोड़ से बढ़ के 3,62,000 करोड़ पे टोटल इनकम गई है। ध्यान दें, बिल्कुल समझे इसको, ध्यान दें, ये टोटल इनकम की बात हो रही है। अब टोटल इनकम के बाद हम चलते हैं यहाँ पे, बहुत सारी चीजें सामने निकल के आई होंगी आपके। देखिए बहुत सारी चीजें, in the sense total expenditure कितना हुआ है, operating profit, exceptional item, exceptional item 2590 crore का एक्सेप्शनल आइटम, ये देखिए ये काम की चीज है ये एक्सेप्शनल आइटम। उसके अलावा और बात करेंगे डिटेल में, और पहले मैं आपको लेके जाता हूं, देखिए यहाँ पे टोटल एक्सपेंसेस के ऊपर, टोटल एक्सपेंडिचर एक्सक्लूडिंग प्रोविजंस, देखिए यहाँ पे कुछ प्रोविजंस भी रखे होंगे, सारे बैंक्स ने रखे हैं, तो टोटल एक्सपेंडिचर आप जरा ध्यान दीजिए इन फिगर्स पे, 76,000 करोड़, ये देखिए अभी के टाइम पे, जो कि पिछली बार कितने थे, 73,000 करोड़। इन नंबर्स को ध्यान से देखिए, 73,000 करोड़ से 76,000 करोड़। अब जरा समझते हैं यहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी की ओर। प्रॉफिट से पहले आप जरा ध्यान दें, क्या एक्सेप्शनल आइटम मैंने आपके साथ बताया, और अब मैं लेके जा रहा हूं आपको net profit and loss for the period 14 number. अब ये पॉइंट मैं आपको क्यों दिखा रहा हूं, देखिए सारी चीजें आपने देखी, एक्सेप्शनल, एक्सेप्शनल आइटम भी देखा, साथ के साथ आपने टोटल एक्सपेंसेस भी देखे, टैक्सेस भी आप देखिए। और अब मैं आपको लेके जा रहा हूं, देखिए कोई कहेगा आपको 1500 करोड़ से प्रॉफिट बढ़ के 4500 करोड़ हो गया, इसका मतलब, इसका मतलब कि प्रॉफिट 15 इंटू थ्री इक्वल टू पैंतालीस होता है, तो 3 गुना पड़ गया। लेकिन जरा अच्छे से देखिए पिछले साल के कंपैरिजन में, पिछले साल ये कंपैरिजन कितना था, प्रॉफिट 3000 करोड़ का कुल था पूरे फाइनेंशियल ईयर को देखिए अब, और इस बार कितना हो गया 18,000 करोड़। तो आपको हो गया यार थ्री इंटू सिक्स, तीन छक्का अठारह, ये तो छह गुना प्रॉफिट हो गया। इसीलिए मैं आपको दिखा रहा हूं कि आप कोई 3 गुना कहेगा, कोई 4 गुना, कोई 5 गुना। यहां देखिए अगर पिछले पूरे फाइनेंशियल ईयर का कंपैरिजन किया जाता है तो प्रॉफिट आपका सीधे सीधे 6 गुना से भी ज्यादा हुआ है। अगर आप लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर से कंपेयर करते हो तो प्रॉफिट आपका 3 गुना हुआ है, 1500 करोड़ से 4500 करोड़। ये आपने देखा कैसे कैसे चीजें देखी आपने, एक्सेप्शन देखे।
यहाँ पे आपने कितना एक्सपेंसेस हुआ है, उसके साथ साथ आपने टोटल इनकम देखी, उन सारी चीजों को देखा और उसके बाद देखा अरे वाह क्या प्रॉफिट हुआ है। अर्निंग पर शेयर पे फोकस कीजिए और बैंक के एनपीए पे फोकस कीजिए। पहले बात करते हैं एनपीए की। देखिए अगर कितना भी प्रॉफिट हो, अगर बैंक का एनपीए अच्छा नहीं होता तो मुझे तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, लेकिन मैं एनपीए यहाँ पे आपको दिखाऊंगा और समझाने की कोशिश करूंगा। देखिए एनपीए इस बार का कितना है, 6.15% और अभी मैं इसको थोड़ा सा जूम करके राइट करेक्ट लिया, इसको जूम करके आपको दिखाता हूं, आप भी ध्यान दीजिए। देखिए हम पूरा का पूरा कंपैरिजन करेंगे, ये ध्यान दें 6.15% जो कि लास्ट ईयर कितना था 7.53%। अब इस पॉइंट, इन दो पॉइंट्स को ध्यान दें, 6.15% और लास्ट ईयर कितना था 7.53%, मतलब एनपीए में सुधार, जो कि मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। बट ये कब की बात है? ये मार्च क्वार्टर तक की बात है, जब तक लॉकडाउन एंड ऑल कुछ नहीं था। देखिए समझिए इस चीज को पूरा क्रक्स। अब 3.01% से ये आपका 2.23% हो गया। Gross, gross NPA, net NPA दोनों में आपको बेहतरीन जंप देखने को मिल रहा होगा। Jump in the sense positivity, मतलब थोड़ा गिरावट पॉजिटिविटी। एनपीए जितना कम हो उतना अच्छा है। कभी भी किसी भी चीज का कोई आप और शेयर देखते हो तो आप डेट देखते हो, जब भी बैंक और फाइनेंस की बात आती है तो वहां पे आप एनपीए जरूर देखा कीजिए। इस पॉइंट को समझ जाइए, तब आप बैंकिंग और फाइनेंस के शेयर को अच्छे से पहचान पाओगे। तो आपने ये ओवरऑल डिटेल देखी किसकी, State Bank of India की। अब आप कहोगे यार State Bank of India की इतनी अच्छी डिटेल, इतना जबरदस्त प्रॉफिट। अब ये दो मैं आपको इंपॉर्टेंट चीजें जो एक्सेप्शनल आइटम्स थे उनको दिखाने की कोशिश कर रहा हूं, आप ध्यान दें इस पॉइंट को। सबसे पहले जो पॉइंट है नेट प्रॉफिट तीन हजार चार सौ चौरासी करोड़, 3484 करोड़ का। कंपनी ने क्या कहा भाई, हमने एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस में कुछ माल बेचा था, उसका पार्ट है Investment इन बैंक। देखिए दूसरा नेट प्रॉफिट 2731 करोड़, ये एसबीआई कार्ड में जो है स्टेक बेचा था सब्सिडरी में, उसका पार्ट है। तो देखिए ये कंपनी क्लियर कट आपको बैंक जो है बता रहा है तीन हजार चार सौ चौरासी करोड़, 2731 करोड़, ये क्लियर कट आपको exceptional item for the year ended this यहाँ पे इंक्लूड ये कर रहा है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज है, इसीलिए मैं आपको कह रहा था कि चीजें बिल्कुल समझें। और एसबीआई कार्ड के अगर आप शेयर को देखोगे प्रॉफिट एंड लॉस, तो आपको हो गया यार बहुत ही जबरदस्त शेयर है ये, बहुत ही अच्छा लग रहेगा, लगेगा आपको। लेकिन 2018 में इसने क्लियरली आपको लॉस दिखाया था। नंबर्स जरा ध्यान दें, इन नंबर्स के ऊपर फोकस कीजिए। और मैं आपको लेके चलता हूं, देखिए इसके अगर मैं डिटेल में बात करूं यहाँ पे तो आप कहोगे यार 33 लाख करोड़ का उधार है। देखिए कंपनी बैंक की जब जब भी बात आती है मैं आपको क्लियर कट बताता हूं कि आप बैंक का उधार नहीं देखते, उसका देखते हैं एनपीए। चलिए टेक्निकल पे चलते हैं। टेक्निकल की जब भी बारी आती है तो हम स्टार्ट करते हैं, हमेशा मंथली से स्टार्ट करते हैं। मंथली से अगर आप देखोगे, जो भाई आपने पहले भी देखा होगा, हमने फिर से आपको रिपीट करेंगे, जो रेंज हमने दी थी उसके अराउंड तो ये अभी पहुंच के ऊपर जा चुका है। लेकिन फिर से कहूंगा, बहुत सारे लोग कहते हैं अरे आप तो कह रहे थे नब्बे सौ जाएगा, लेकिन जब ये रेंज टूटती तब इसकी अगली जो है बाउंड्री थी वो हमारा क्लियर कट नब्बे से सौ की रेंज थी, आपको दिख रहा है, और वही चीज हमने भी देखी। लेकिन अभी ये इस रेंज से वापस आया है। ये रेंज जो थी वन एक सौ चालीस, एक सौ पैंतालीस के आसपास बॉटम था इसका, और वहां से एक सौ साठ तक की रेंज रखी गई थी। क्यों रखी गई थी ये सपोर्ट, क्यों कहा गया था ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, क्यों? क्योंकि वन टू थ्री फोर चार चार पांच पर बार इसने इसी के लेवल का सपोर्ट लिया है। और अब इस महीने में तेजी जरूर देखने को मिल रही है। जब सारे शेयर्स तेजी दिखा रहे थे तब ये वीकनेस दिखा रहा था अप्रैल और मई के महीने में। देखिए वीकनेस और 149 का लो अभी पिछले मंथ के हाई को पार कर दिया है। और जून के कितने दिन हुए हैं जरा देखिए, जरा सोचिए कि जून के कितने दिन हुए हैं। पांच दिन जून के हुए हैं और इसने लेवल को पार कर दिया पिछले महीने के हाई को, काफी इंपॉर्टेंट। अब कई लोग कहेंगे यार आज का अगर आप वॉल्यूम देखो तो बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही बड़ा वॉल्यूम आज देखने को मिला। बड़ा वॉल्यूम मैं कहूंगा आज की डेट में, देखिए बहुत ही बड़ा एवरेज वॉल्यूम से काफी खतरनाक वॉल्यूम आज की डेट में देखने को मिला। और इस स्टॉक को अगर आप देखोगे आप कहोगे यार ये तो डेली टाइम फ्रेम है, आप वीकली पे भी इसको समझ सकते हो कि वीकली पे कैसे सिचुएशन बन रही है। ये देखिए वीकली चार्ट है, दो वीक से पिछले वीक और ये वीक पॉजिटिविटी दिखे और 149 से सीधे 190 के लेवल पे आ चुका है। बट अब वीकली ब्रेकआउट आपके सामने है, यानी कि 196 का ये लेवल है, सामने है। और अगर तेजी ज्यादा आती है तो मुझे लगता है कि 210 215 के आसपास स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस वीकली का 20 ईएमए इसको नीचे पुश करने की कोशिश करेगा। फिलहाल शॉर्ट टर्म में आपको तेजी जरूर देखने को मिल रही है। और अभी के टाइम फ्रेम में देखिए ऐसी तेजी जब आती है ना, आपको ये पांच मिनट पंद्रह मिनट पर्सपेक्टिव से धीरे धीरे चीजें क्लियर हो जाती है। देखिए पांच मिनट में बुलिश क्रॉस बन चुका था, ये देखिए बुलिश क्रॉस ये बना था आपका पांच जून को और 174 के आसपास। उसके बाद पंद्रह मिनट में आप देखिए ये मूव हुआ था बहुत ही तेजी से। देखिए पंद्रह मिनट में सत्ताईस में से पॉजिटिविटी है, हल्के हल्के करेक्शन जरूर आए हैं, बहुत ही फिर भी डाउन नहीं किया पंद्रह मिनट। और आज की डेट में आप देखिए किस टाइम पे जैसे ही रिजल्ट आया और शेयर 180 से सीधे 190 गया है। और अब देखिए उम्मीद करेंगे कि मंडे को और तेजी से ये भागे। और फिलहाल अगर मैं देखूं मंथली, वीकली और डेली वीक पड़े हुए हैं, लेकिन हाँ पॉजिटिविटी, पॉजिटिव क्रॉस जो है वो आपका आवरली से स्टार्ट हो चुका है। उनतीस मई से आवरली पे पॉजिटिविटी देखने को मिल रही है, जो कि 156 के लेवल पे ही क्रॉस आ गया था, यानी कि बहुत ही इंपॉर्टेंट था तब से। और अब की डेट में ये काफी तेजी से भाग रहा है, लेकिन रेजिस्टेंस कहाँ पे है? देखिए अभी ब्रेकआउट का है, 196 का ही ब्रेकआउट का लेवल है, ये पार करना चाहिए और तेजी से पार करे तो अच्छा है, लेकिन रेजिस्टेंस इसको अपर साइड में रेजिस्टेंस मिलेंगे, खास करके 210 से 215 की रेंज में स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस इसके लिए अवेलेबल है। तो रिजल्ट तो जबरदस्त आपको देखने को मिला। मेन रीजन एक्सेप्शनल आइटम का गेन जो SBI cards and all है वो सारा चीजें देखी, पूरा आपने देखा किस तरीके से इंटरेस्ट इनकम अर्न हुई है, कितना एक्सपेंसेस था। वाइंड अप करता हूँ यहाँ पे वीडियो को, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं करो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। And thank you, thank you for watching the video.